रूस युक्रेन जंग थमने का नाम नहीं ले रही है। रूस युक्रेनी सेनिकों पर जबरदस्थ हवाई हमला किया है। रूस युक्रेनी पोस्ट पर एक युक्रेनी पोस्ट पर एफबी 500 ग्लाइड़ड बम बरसा कर देह्शक मचाई है। इस हमले में डक्षनी दोनेस्ट में युक्रेन का कमांड पोस्ट पूरी तरहा से तबाह हो गया। इस बीच रूस ने दोनेस्ट में चासोव यार के पास भी आक्राम अक्ता बढ़ा दी है। हतियारों से हमले कर रही है। साथ ही युक्रेनी बस्तियों को नश्ट किया जा रहा है। यही वज़य है कि रूस फ्रंट फूट पर लड़कर युक्रेन को चुनौती पेश कर रहा है। जाते हैं जिससे इसके चारों और की हर चीज प्रभावी रूप से धूल में बदल जाती है। हाल में युक्रेनी कमांडर इनचीफ अलेक्जेंडर सिर्स्की ने भी रूसी हमलों को लेकर कहा था कि पिछले महीनों और हफ्तों के अनुभव से पता चलता है कि रूस ने ग्लाइडेड एयर बॉम्स का इस्तिमाल कर विमान गतिविधी में काफी जाफा किया है जो युक युक्रेन के खिलाफ जारी अभियान में नई मारक शमता जोड़ दी है इससे पहले पस्चिमी मीडिया ने दावा किया था कि रूसी सेना युक्रेनी ठिकानों पर रोजाना सौ से ज्यादा ग्लाइडेड बम गिरा कर युक्रेन को तबह करने में जुटी है ऐसे में रूस की मनशा साफ जाहिर होती हुई नजर आ रही है कि आने वाले दिनों में युक्रेन के लिए दिन मुश्किल भरे हो सकते हैं